चलो, ये कहता है यूनिफॉर्म कंडक्टिंग वायर है जिसकी लेंथ दी हुई है, एक कंडक्टिंग वायर हम लोगों के पास है, ठीक है, और यूनिफॉर्म एरिया क्रॉस सेक्शन है जिसका लेंथ 2a है एंड रेजिस्टेंस आर है और उसमें करंट कुछ फ्लो हो रही होगी। चलो रेजिस्टेंस आर है, shape of the equilateral triangle of side A का बनाया आपने, हमने स्क्वायर बनाया, तो हमें कैलकुलेट करना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, मतलब ये डाइपोल मोमेंट के टॉपिक से क्वेश्चन है और हम लोग इसको कैसे करेंगे। देखो सबसे पहले समझेंगे कि मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होता क्या चीज है। अगर एक करंट कैरिंग लूप है, वायर है, ठीक है, ये सर्कुलर वायर है, स्ट्रेट लाइन का नहीं, स्ट्रेट लाइन का मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट जीरो होता है, ठीक है। तो अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो इसकी जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है वो जीरो आ जाती है, क्लियर है। तो ये <clears throat> अगर ये सर्कुलर वायर है तो इस सर्कुलर वायर का जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है वो कितना होता है? ऑब्वियसली जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट है वो होता है एन आई ए, और मैग्नेटिक वेक्टर में लिखोगे तो ये आ जाएगा एन करंट आई और area of cross section vector में ऐसे आ जाएगा, वेयर एन क्या है, number of turns in loop, और आई उसमें फ्लो होने वाला current, A area of cross section और एम मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। तो अगर मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट अगर तुम देखोगे इसमें ये वाली चीज, तो यहाँ से इसकी डायरेक्शन कैसे देते हैं, कर्ल, राइट हैंड जो हाथ है, दाहिना हाथ है, उसकी कर्वेचर घुमा देते हैं, कर्ल कर देते हैं और थंब को ओपन कर देंगे तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन आ जाएगा। तो अगर मैं, अगर करंट ऐसे फ्लो हो रही है, करंट ऐसे फ्लो हो, ऐसे प्लेन में कॉइल है तो करंट ऐसे फ्लो हो रही है तो मैग्नेटिक मोमेंट ऊपर आ जाएगा, इसका मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर ऊपर आ जाएगा और ये एरिया वेक्टर पॉजिटिव इधर भी चला जाएगा। तो ये जो मैग्नेटिक मोमेंट इधर है, अब <clears throat> करंट कैरिंग वायर जो होता है वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, तो मैग्नेट की तरह बिहेव करता है तो ये जो लूप है वो एक बार मैग्नेट के इक्विवेलेंट है, मतलब नॉर्थ पोल इधर आ जाएगा और साउथ पोल इधर आ जाएगा। This loop is behave like a magnet. तो मैग्नेटिक फील्ड इसमें ऊपर आ जाएगी ऐसे, पहले इसको समझ लो, ठीक है। अगर यही लूप ऐसे हो जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ऐसे इसमें करंट फ्लो हो रही है तो करंट ऐसे ओरिएंटेशन। अब ये तीनों वेक्टर ऐसे आ जाएंगे, इसमें जो भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा वैसे आएगा, एरिया वेक्टर ऐसे आएगा, magnetic field whatever it create at the axis ऐसे आएगा और मैग्नेटिक मोमेंट इसमें ऐसे आएगा। तो आई होप कि ये समझ में आ गया होगा। अब यही कॉन्सेप्ट हम लगाते हैं, यहाँ मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हमारे पास जो लेंथ, जो वायर दिया हुआ था, ये जो वायर था उसकी लेंथ 12a दी हुई थी, this is the length 12a, और इसमें करंट आई फ्लो हो रही थी।
अब हमने इसका इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया, तो अगर मैं ये वाला फार्मूला इक्विलेटरल ट्रायंगल पे लगाता हूँ, ये दिस, अगर मैं ये फार्मूला, ये वाला फार्मूला मैग्नेटिक मोमेंट करने के लिए लगाता हूँ इक्विलेटरल ट्रायंगल पे, तो मुझे नंबर ऑफ टर्न्स और एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल की जरूरत पड़ेगी। तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल या तो याद हो या तो निकाल लो, या नंबर ऑफ टर्न्स वैसे भी देख सकते हो। अगर हमने इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाया इसको, तो इसमें जब 12 पूरा लेंथ 12 था तो इसमें कितने टर्न आ जाएँगे, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में 3 इक्वल साइड हो जाएँगे। तो मान लो इसमें नंबर ऑफ टर्न्स अगर ऐसे नहीं आता है तो नंबर ऑफ टर्न्स एन हो गया और इसमें 3 साइड है तो three N A that is twelve A, तो ए ने ए को ख़त्म कर दिया, मतलब नंबर ऑफ टर्न्स जो है 4 आ जाएगा। वैसे सिंपल है भाई, अगर 12 ए का वायर है लेंथ का, अगर इसको लपेटोगे ऐसे ट्रायंगल बनाओगे तो इसमें 4 टर्न आएगा, 4 टर्न आएँगे। चलो तो नंबर ऑफ टर्न, अब एरिया कैसे निकालते हैं, तो इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालते हैं, एरिया आ जाएगा हाफ बेस मल्टीप्लाइड बाई इसका हाइट, तो हाफ, हाफ आ गया और इसका बेस, बेस इसका इक्विलेटरल ट्रायंगल का ये वाली बेस कितनी आ जाएगी, तो ये जो बेस है इक्विलेटरल ट्रायंगल का वो हम्म, तो इसकी इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड भी ए ही है, दिया होगा equilateral triangle each of side A, equilateral triangle of side A, देखो ठीक है। तो यहाँ से अब बेस और हाइट, ये हाइट कैसे निकालो, पाइथागोरस थ्योरम से भी निकाल सकते हो और ट्रिग्नोमेट्री भी लगा सकते हो। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल 60 डिग्री है और ये ए है, तो हाइट की वैल्यू एच की वैल्यू आ जाएगी, वो आ जाएगी ए साइन 60 और ये साइन 60 की value A root three by two आ जाता है। तो ये यहाँ से मुझे मिल जाएगा प्यारे बच्चों हाइट एच की वैल्यू ए रूट थ्री और डिवाइडेड बाई टू, तो कुल मिला के root three A square divided by four, that is basically the area of equilateral triangle. ये मुझे एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल आ गया, ये नंबर ऑफ टर्न्स आ गया, तो इन दोनों को इस फार्मूले में ले जाके रख दो और यहाँ से मुझे कैलकुलेशन में आ जाएगा कि कितना मैग्नेटिक मोमेंट बनेगा। तो magnetic moment of equilateral triangle number of turns 4 आ जाएगा, करंट आई फ्लो हो रही है और एरिया आ जाएगा root three A square divided by four, ठीक है। तो इस 4 ने 4 को ख़त्म कर दिया तो ये आ जाएगा root three I A square, this is the magnetic moment का magnitude of the triangle, root three I A square. अब देखो इसमें से आ, कोई मैच करता है, ऑब्वियसली फर्स्ट ऑप्शन मैच करा रूट थ्री, ये कभी सही नहीं हो सकता इक्विलेटरल ट्रायंगल का, मतलब फर्स्ट ऑप्शन सही है। अगर स्क्वायर का कैलकुलेट करने के टाइम वेस्ट करने का ज़्यादा मन है तो कैलकुलेट कर लो और नहीं तो छोड़ दो फर्स्ट ऑप्शन, अगर कॉन्फिडेंट हो तो ये कर लो।
लेकिन अगर स्क्वायर का कैलकुलेट करते हो पहले तो क्वेश्चन 50-50 में चला जाता है, क्योंकि अगर पहले आप स्क्वायर का निकाल लोगे तो ये ऑप्शन सही नहीं होगा, ये ऑप्शन सही नहीं होगा, तो 50-50 में आ जाएगा, या तो ये सही होगा क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल का तुम्हें नहीं पता। तो चलो स्क्वायर का भी कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। तो स्क्वायर जब बनाओगे ये, तो स्क्वायर अगर साइड ए का है तो इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कितने आ जाएंगे, 3 आ जाएंगे यार, 12 ए को लपेटोगे, ठीक है। तो आ, इसमें मैग्नेटिक मोमेंट एम आई और इसमें नंबर ऑफ टर्न्स 3 और स्क्वायर की एरिया ए स्क्वायर, मतलब three A square I magnetic moment आ जाएगा, three A square I, that is first option correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो पॉज करो।